हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आज हम लोग बात करेंगे बैंक के बारे में जी हां बैंक जिससे कि आप प्रस्नल लोन ले सकते हैं क्योंकि प्रस्नल लोन के लिए बहुत सारे लोग परिसान होते हैं और उनको समझ नहीं आता है कि इतने सार ओफर आपके पास आते हैं लेकिन आप लोन किस से ले और जब लोन ओफर तो आ जाते हैं लेकिन जब आप लोन लेने जाते हैं तो क्या-क्या चीज़े आपको रिक्वाइर होगी और क्या चांसे होते हैं आपके लोन एप्रूब होने के मिलेगा कि नहीं मिलेगा क्योंकि म यहां से सब के पास आते हैं प्रेशनल ले लिजिए यह ले लिजिए लेकिन जब आप डोकुमेंटेशन स्टार्ट करते हैं तो फिर प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाती है तो वहां पे कौन-कौन से बैंक आपको फायदे दे सकते हैं उसकी पूरी जनकर यहां पे मिलेगी तो चलिए वीडियो की सुरुवात करते हो उसे पहले चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कर दीजिए सबसे बहुत करते हैं कि जब आप कोई भी लोन लेते हैं चाहे वो परेस्नल हो चाहे एजुकेशन हो चाहे आपका होम लोन हो कार लोन हो तो आपको क्या क्या चीज हो की requirement क्या क्या चीज आपको सबसे पहले देखनी चाहिए सबसे पहले जो आप loan ले रहें उसका interest rate क्या है क्योंकि ये जो interest rate होता है कभी-कभी fixed interest rate पे आप loan लेते हैं कभी-कभी flexible होता है time to time वो change भी होता है तो इन चीजों का आपको ध्यान रखना चाहिए क्या आप fixed rate पे ले रहें या flexible rate पे ले रहें यह जो भी rate आपको मिल रहा है वो क्या है ऐसा नहीं कि आपने loan ले लिया जल्दवाजी में और आपका जो interest rate है वो 30% 35% यहां तक कि अभी तो 36-37% तक भी जा रहा है जो आप private app से loan लेते हैं तो वहां पे आप अगर 1000 रुपे लेते तो उस 1000 को चुकाने में आपको 2000 रुपे खच हो जाते हैं तो यह सारी चीजे वहां पे रहती है तो आपको हर चीज को देखके लेना चाहिए ऐसा है जल्दवाजी में हाँ हमें जोरत है तो कहीं से भी कुछ उठा लिए बिल्कुल न मतलब की 35 35 या 30 30 आपको तीन मंत में जमा करने कहां से करोगे तो एक टाइम पिरियेड और यह माई भी आपको देखना पड़ेगा कि आप किस टाइम पिरियेड के लिए ले रहे हैं उस चीज को और कितना आपको यह माई दिया जा रहा है ऐसा नहीं कि जल्दवाजी में ल between-loadation या या ماई नहीं मिलता हों का बहुत सारे आपमेंnings रहता है कि हम से मेंने के लिए ही देंगे बार मेंने के लिए ही देंगे तो वहां पर दिकत हो सकती है इसके बाद पार्ट पेमेंट, अब पूछेंगे ये पार्ट पेमेंट क्या होता है, पार्ट पेमेंट का मतलब होता है, अगर आपने पांच लाग का लोन लिया, और हो सकता है, छे महने के बाद, पांच लाग का लोन है, पांच साल के लिए आपने लिया, आपकी एक जारी हर महने, लेक साल के लिए तो वह आप इंट्रेस्ट सारे कल्कुलेट करके देखें तो आपको लगए कि दस लाग कल्वन हो जाएगा दस लाग रुपे आप टोटल उसको पे करेंगे तो उस इस्तिति में लोग क्या करते हैं कि कुछ पैसे जमा करके बीच में दे देते हैं कि भाई जो मेर प्रिंस्पल एमांट है यानि मूल धन है उससे इस पैसे को काट लो तो उसको बोलते हैं पार्ट पेमेंट पार्ट पेमेंट से फायदा यह होता है कि अगर आपने छे मैने हलपर जब आपको मजबूरी है तो आपने लोन लिया और आपके पास पैसे आगे तो आपने उस लाक रुपय छे मेने बाद जमा कर दिया तो आपका जो रेश्ट अमांट बचा है वो तीन लाकी बचा है उस पर आपको इंट्रेस्ट देना होगा तो एक फायदेमन चीज हो जाती है यह तो यह पार्ट पेमेंट वो एलाउ करते हैं कितने टाइम के बाद आप पार्ट प जमा किया तो दो लाक आठ अजार रुपय आपको जमा करने पड़ेंगे दो लाक कटवाने के लिए तो ऐसी चीजे भी होती है इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है इसके बाद आता है फोर क्लोजर फोर क्लोजर क्या होता है कि माली जी आपने पांच लाग का लोन ल जारते हैं या कोई जमीन से कुछ भी आपके पास चार लाग रुपय आ जाते हैं कहीं से भी आप चाहते हैं कि जो मेरा रेश्ट एमांट है चार लाग मैं इसको आप किस्त में ना देखी एक साथ ही देके अपना सेट्लमेंट खतम कर लूँ इसको लोन को और नोसी लिलू कि अब हमारे पास कोई लोन नहीं है क्योंकि अगर वो चार लाग को पे करने जाते हैं एमाई पे तो आपको वो चार के आठ लाग पे करने पड़ेंगे इंट्रेस जोड़ जाड़के तो अब चाहते हैं क्यों मैं क्यों करूँ मेरे पास पैसे आ चुके तो मैं 4 लाग जम तरते हैं आपसे तो बहुत सारी चीजे हैं इन सब सारी चीजों का आपको समझ के लोन लेना चाहिए थीके अब यह चीजे हो गई अब बात करते हैं interest rate के अभी जो फिलाल का interest rate है वो यह आप चार्ड देख सकते हैं इसमें हर बैंक का अलग लग चार्ड है और यह नहीं कि य इतना ही पे आपको मिलेगा, ये 25% तक भी चला जाता है, ठीक है, कभी-कभी आप नॉर्मल एप वैप से लेते हैं, 36% तक भी चला जाता है, मतलब हर महने का 3% तक लेके चला जाता है, जिन लोगों ने भी लोन लिया होगा, उनको पता होगा ये सारी चाहिए, तो ये सिर्फ भी गौर्रमेंट बैंक या बैंक में जाते हैं, सबसे पहले प्रस्नल लोन के लिए मैं बता दू, आपकी सेलरी अच्छी खासी होनी चाहिए, बैंक में सेलरी आनी चाहिए, और लगातार 3 या 6 महने का सेलरी आपको दिखना चाहिए, वहां पर ऐसे नहीं का आपने अभी दिखने ही चाहिए, और एक फिक्स सेलरी, अगर आपकी 25 यार, 30 यार सेलरी है, तो हर महने उतने ही दिखने चाहिए, ऐसे नहीं कि किसी मन्त 15 हजार आ गया, किसी मन्त आपके 30 यार आ रहे हैं, तो वो काउंट नहीं होता है, वो मिनिमम वाला ही काउंट करेगा, यह बात ज अब तो यह हो गई, पूरी प्रोफेशनल बात है, अब जो मुद्दे की बात है, कि क्या लोन मिलता है, बिलकुल मिलता है, मैंने भी कई जगह से लिया है, लेकिन इसके लिए कुछ रूल रेगुलेशन होते हैं, यसे अगर आप बैंक से जाके लोन लेते हैं, तो जिस भी कमपनी में आप काम कर रहे हैं, सबसे पहली चीज, अगर गौर्लमेंट तो बहुत अच्छी चीज है, गौर्लमेंट नहीं है, तो प्राइवेट लिमिटेड होनी चाहिए, तब ही आपको लोन मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा, अगर आप चाहते हैं कि कोई जैसे बजाज हो गया, फुलर ट्रोन है, हीरो का है, आजकल हीरो फेनांस भी करती है, यहां सब अगर अप लेते हैं, तो यह लोग प्रोप्राइटर्शिप में भी देद देती है, लेकिन सिविल स्कोर्ट ठीक ठाक होना चाहिए, तो यह सारी, लेकिन यहां पे आपको इं ली जाएगा, बिल्कुल नहीं, बहुत सारी फर्मलेटी होती है, अगर आपका कुछ युगार है, कोई है, प्रस्नल में बात बता रहा हूँ, तो तभी आपको यह चीजे मिलेगी, तो एक बार जब भी लोन ने, जितने भी चीजे मैंने बताई, उसको आप अच्छे समझ आपको दिन में 10 कॉल आएंगे, तो गल्पी से भी किसी को भी अपने डोकुमेंट्स ना दे, बिल्कुल भी, अगर जब भी करें, खुद से किसी आपको इंस्टॉल करके अपलाई करें, या कोई आपका जानकार है किसी कंपनी में, बजाज या इन सब कोटेक में, किसी बै लोन दिला देंगे, वो बिल्कुल ना करें, वहाँ पे क्या होती है, वो तुक्ते में काम करते हैं, आपका पैन कार्ड लिया, आपका आधार लिया, और उसके लिंक अप में जितने भी जगह है, जहां से लोन प्रोवाइड हो सकता है, सब जगह एक साथ ही फाइल बेज द आपकी, तो यह बिल्कुल ना करें, किसी भी फोन पे कभी भी अपने डोकुमेंस बिल्कुल सेर ना करें, जब भी लोन लेने की बात हूँ, तो डैरेट बैंक में जाए, वो आपको सारी चीज़ समझा देंगे, वहाँ आपका नहीं होता है, तो किसी भी जो भी प्राइव उससे बात कर लीजिए, तभी यह सारी चीज़े किए, फोन पे कभी नहीं, ठीक है, तो यह थी आज की अपडेट, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर देंगे,